दोस्तों vodafone idea की बात करें तो यहाँ पे दो बहुत बड़ी बैड न्यूज निकल के आ रही है स्टॉक के लिए और एक गुड न्यूज है। अब vodafone idea का स्टॉक जो काफ़ी समय से सीमित दायरे में ही ट्रेड कर रहा है और 18 की अपनी हाई से काफ़ी नीचे है, क्या इस समय इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए या फिर यहाँ से सारी बिकवाली करके निकल जाना चाहिए? कंपनी इस समय लॉस मेकिंग बिजनेस कर रही है और देख सकते हो कि आने वाले समय विजन क्लियर नहीं है, क्योंकि अभी तक कंपनी 5G में बहुत पीछे रह गई है, जबकि 6G की बातें होने लगी है। क्या करना चाहिए vodafone idea में, समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ अगर हम gtl infra की बात करें तो इस छोटे पेनी स्टॉक में फिर से मूवमेंट बढ़ने लगा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है। इसका मतलब क्या बड़े फंड हाउस फिर से एक्टिव हो रहे हैं, उसको समझने की कोशिश करेंगे। क्या इस बार भी फिर से अपर सर्किट में इसको काफ़ी ऊपर लेके जा सकते हैं? क्या इस छोटे से पेनी स्टॉक में निवेश किया जा सकता है? समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले vodafone idea की बात करें तो 15.88 पर क्लोजिंग थी फ्राइडे को 0.57% की तेज़ी के साथ। वैसे इंट्राडे में 16 तक स्टॉक गया, लेकिन उस लेवल पे रह नहीं पाए, निचले लेवल पे थोड़ा सा आया। अब यहाँ पे जो सबसे अच्छी गुड न्यूज़ है इसके लिए, जुलाई महीने के म्यूचुअल फंड के आंकड़े हमारे सामने आए जो उत्साहवर्धक है। 57 नए म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे एंट्री कर ली है, यानी म्यूचुअल फंड ने इस स्टॉक के ऊपर पूरा भरोसा किया। सिर्फ 37 म्यूचुअल फंड है जिन्होंने बिकवाली की है स्टॉक के अंदर। इसका मतलब जो पलड़ा भरी है वो बिल्कुल खरीदारों का है। 37 के सामने 57, इसका मतलब 20 नए जो म्यूचुअल फंड है यहाँ पे एंट्री कर चुके हैं। तो इस प्राइस का फ़ायदा उठा के निवेश किया जा रहा है। और वैसे भी क्यों ना हंड्रेड रुपीज़ का समय एक शेयर था वो फिफ्टी रुपीज़ के आसपास मिल रहा है, तो क्यों ना निवेश किया जाए। लेकिन यहाँ पे ब्रोकरेज हाउस इसको लेकर बिल्कुल बुलिश नहीं है और आप देख सकते हो कि उन्होंने इसका दस रुपये का टारगेट दे दिया है। तो यहाँ पे जो अपडेट निकल के आ रही है, तीन बड़ी है यहाँ पे हाईलाइट आपको दिखाई देगी, जिसमें vodafone idea इसमें भारी कर्ज के बोझ तले दबी हुई है। सरकार भी अपनी हिस्सेदारी बेचने पर विचार कर रही है और इसके शेयरों में 37% की गिरावट आ सकती है। ये तीन बड़ी बातें। तो देख सकते हो कि फ़िलहाल वित्तीय संकट से जूझ रही vodafone idea के शेयर में भारी गिरावट की संभावना दिख रही है और जो ब्रोकरेज फर्म मैक्वेरी है उन्होंने इसका दस रुपये का टारगेट सेट किया, यानी इस समय पंद्रह रुपये से स्टॉक सीधा दस पे आ सकता है। और आइडिया के लिए शेयरों की कवरेज शुरू उन्होंने की है। इसका मतलब यह कि vodafone idea के शेयर में मौजूदा कीमत पर 37% की गिरावट देखने को मिल सकती है। तो मैक्वेरी का कहना है कि vodafone idea के लिए सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम है कि ये गले तक कर्ज में डूबी हुई है। vodafone idea पहले ही रिलायंस जियो भारती एयरटेल के हाथों अपने ग्राहकों का बड़ा हिस्सा गंवा चुकी है। मैक्वेरी के मुताबिक यह सिलसिला आगे भी जारी रहने वाला है और वोडा के सब्सक्राइबर बेस यानी बाजार की हिस्सेदारी में और कमी आएगी। साथ ही कंपनी में आगे इक्विटी बिक्री की भी जोखिम बनी हुई है। तो कुल मिला के मैक्वेरी को लग रहा है कि अभी कंपनी में कुछ भी ठीक नहीं लग रहा है, क्योंकि कंपनी कर्ज का जो जंजाल है उससे बाहर निकलने की संभावना कम है, क्योंकि कस्टमर बेस लगातार कम हो रहा है, वो कस्टमर को अपनी तरफ नहीं ला पा रहे अभी भी। वैसे पिछले एक साल की अवधि में स्टॉक ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया, निवेशकों को इसने 104% का बम्पर प्रॉफिट दिया, यानी आपका जो इन्वेस्टमेंट है इसको डबल किया इसने। इसका मतलब ये है कि देखो हाई जो बनी थी साल की वो 19.18 के आसपास थी और लो 7.50 का था, उस हिसाब से काफ़ी बेहतर प्रदर्शन किया है। वैसे अभी भी अपने निचले प्राइस से देखें तो आपको डबल होता हुआ दिखाई देगा। दूसरी तरफ मैक्वेरी ने यहाँ पे देखो कि एयरटेल का टारगेट बढ़ा दिया है और जो पहले इस टारगेट था वो 1280 के आसपास था, उसको बढ़ा के 1630 कर दिया है। तो कुल मिला के एक तरफ तो एयरटेल के टारगेट में ज़बरदस्त वृद्धि की है, तो दूसरी तरफ vodafone idea के टारगेट को भयंकर तरीके से गिरा दिया। उनके हिसाब से vodafone idea का जो निवेश है वो एयरटेल जैसे शेयर में लगाना चाहिए। एक और जो बुरी खबर निकल के आ रही है vodafone idea के लिए इस समय, जो टेलीकॉम प्लेयर का ए आर पी ओ है वो ग्रोथ में गिरावट देखने को मिली है, जो फाइनेंशियल 2024 में मात्र 7.5% के आसपास ही रही है। तो गवर्नमेंट की तरफ से जो डाटा शेयर किया गया उसमें देखो कि जो ए आर पी ओ है वो 7.5% की इस बार वृद्धि दिखा रहा है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर में ये 20% की वृद्धि दिखा रहा था। तो पिछले साल के मुकाबले देख सकते हो कि कंपनी के, जो देख सकते हो कि एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र यानी ए आर पी ओ में काफ़ी कमी आई है। तो यहाँ पे देखो कि जो कस्टमर है वो भी कम हो रहे हैं। तो इन्होंने अब जो प्राइस हाई किया है इसका भी नुकसान देखने को मिल रहा है। इससे काफ़ी लोगों के पास 2 या 4 सिमें थी ऐसी, या किसी किसी के पास घर में 10-10 सिमें, उसको कम कर रहे हैं। इन्होंने जिस तरह से प्राइस हाइक काफ़ी ज़्यादा कर लिया, पिछले 1-2 सालों में काफ़ी महंगा हो गया है। अब लोग उतने मोबाइल नहीं रख पा रहे। हर किसी के पास पहले 2 मोबाइल थे तो वो एक ही से काम चला रहा है, एक को बंद कर रहा है, जिससे इनके कस्टमर बेस में कमी आ रही है और ये नुकसानदेह सौदा हो सकता है इनके लिए। अब अगर हम बात करें इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट की, तो देखो कि रेवेन्यू इस बार 10.51 थाउजेंड करोड़ के आसपास है, जहाँ पे 0.96% के बेसिस पर गिरावट हुई है। Net income minus six point four three thousand crore के आसपास है, जहाँ पे seventy nine point nine six percent की ईयर ऑन बेसिस पर वृद्धि देखने को मिली है, रिकवरी देखने को मिली है। Net profit margin minus sixteen point two one percent रहा है, जहाँ पे seventeen point one six percent की ईयर ऑन बेसिस पर रिकवरी देखने को मिली। तो इनकम में थोड़ी सी देखो, तो आप देखो जो लॉस था उसमें कमी आई है, लेकिन अभी भी रेवेन्यू डाउन हो रहा है। तो कुल मिला के सिग्नल उतने खास नहीं। लेकिन इसके अगर हम रेटिंग को देखें इन्वेस्टमेंट रेटिंग तो वो इस समय ठीक ठाक लग रही है। मास्टर रेटिंग फाइव स्टार में से थ्री स्टार रेटिंग है जो ठीक है। ईपीएस स्ट्रेंथ इसकी बहुत वीक है, फाइव स्टार में से मात्र टू स्टार की रेटिंग है। बाय डिमांड के मामले में देखें तो बहुत ही अच्छा है, फाइव स्टार में से फोर स्टार की रेटिंग है। प्राइस स्ट्रेंथ ठीक है, फाइव स्टार में से थ्री स्टार की रेटिंग है। और ग्रुप रैंक के मामले में भी देखें तो फाइव स्टार में थ्री स्टार की रेटिंग, ओवरऑल देखें तो रेटिंग ठीक है। और वैसे सरकार इसका साथ अभी फ़िलहाल नहीं छोड़ सकती, सरकार ने अपनी तरफ से क्लियर किया है कि वो तीन प्लेयर बाजार में रहने देना चाहते हैं, तो शायद नहीं लग रहा है कि सरकार इस समय अपनी हिस्सेदारी बेचेंगे, कंपनी को मुसीबत में डालेंगे। और इसीलिए vodafone idea आने वाले समय कुछ बेहतर कर सकता है, क्योंकि पिछले दिनों उन्होंने फंड रेजिंग भी की है जिससे अपना फाइव जी का बिजनेस शुरू कर पाएंगे। नहीं लग रहा है कि स्टॉक दस रुपये तक जाता है वो दिखाई देगा, मैक्वारी को भले लगता हो लेकिन ऐसी संभावना अभी फिलहाल तो नहीं दिख रही है। तो ऐसे में थोड़ा वेट कर सकते हैं, लेकिन बड़ा निवेश तो करना नहीं चाहिए क्योंकि कंपनी लॉस मेकिंग है। चलते हैं gtl infra की तरफ। 2.75 पर क्लोजिंग हुई है फ्राइडे को 3.38% की अच्छी खासी तेज़ी के साथ। और देख सकते हो कि पिछले कुछ दिनों से स्टॉक सीमित दायरे में ट्रेड कर रहा है। ये को भी स्टॉक 2.75 के आसपास था और 16 अगस्त को भी अगर आप देखें तो ये उसी दिन था, यानी इस महीने में अगर आप देखें 1 अगस्त से 16 अगस्त में आपको प्राइस उसी के आसपास दिखाई देगी। इसमें कुछ तेज़ी बनी, कुछ गिरावट हुई, लेकिन अब एक लग रहा है कि यहाँ से एक पॉजिटिव माहौल बन सकता है, स्टॉक फिर से अपर सर्किट के दौर में आ सकता है और उसके पीछे वजह इसका बढ़ा हुआ वॉल्यूम। आप देखो पिछले एक महीने पहले इसका 46 करोड़ का वॉल्यूम था, 18 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 21 करोड़ का वॉल्यूम था, 10 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और बुधवार के दिन 14 करोड़ का वॉल्यूम था, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। लेकिन फ्राइडे को 29 करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हुआ, 15 करोड़ का डिलीवरी बेस काम हुआ। यानी पिछले कई दिनों के बाद वॉल्यूम फिर से बढ़ा। इसका मतलब है कि जो बड़े फंड हाउस है या जिनको हम ऑपरेटर कह सकते हैं वो एक्टिव हो चुके हैं और हो सकता है कि स्टॉक को ऊपर की तरफ लेके जाए। तो ये समझ में आएगा आपको करोड़ों शेयर खरीदे गए। सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट पर 2.78 की प्राइस है, यहाँ पे fifty lakh thirty nine thousand share की एक बड़ी खरीदारी हुई और उसी समय लगभग ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट पर 2.79 की प्राइस से one crore eighty five lakh forty nine thousand share की बड़ी खरीदारी और की गई। यानी किसी ने अब देखें तो यहाँ पे आपको करीब ढाई करोड़ के आसपास शेयर खरीदे हुए दिखाई देंगे। तो किसी ऑपरेटर ने यहाँ पे जम के खरीदारी की है। उसके बाद ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट पर टू पॉइंट एट जीरो की प्राइस से फिर से फिफ्टी लाख शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई है। और उसी समय लगभग देखो ग्यारह बजकर तिरपन मिनट पर टू पॉइंट सेवन एट की प्राइस से फोर्टी लाख शेयरों की एक खरीदारी और हुई। तो ये लगभग आप देखें तो जो शेयर खरीदे वो साढ़े तीन करोड़ के आसपास शेयर हो सकते हैं। तो भारी मात्रा में जो खरीदारी हो रही है वो इशारा करिए कि ऑपरेटर फिर से अपना गेम शुरू कर सकते हैं। ऐसे में अपर सर्किट में स्टॉक ऊपर जा सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा रिस्की स्टॉक है, इसमें बड़ा निवेश तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर रिजल्ट देखें इस बार तो काफ़ी कमज़ोर रहा है। Revenue three hundred thirty seven point one two crore के आसपास जहाँ पे फोर पॉइंट फोर परसेंट की ईयर बेसिस पे गिरावट देखने को मिली है। Net income minus two hundred two crore के आसपास जहाँ पे ninety seven point one three percent की ईयर बेसिस पे गिरावट देखने को मिली है।
और यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो 59.94 परसेंट माइनस रहा है, जहाँ पे 106 परसेंट के बेसिस पे गिरावट देखने को मिले। तो कुल मिला के देख सकते हो न रिवेन्यू बढ़ा न प्रॉफिट बढ़ा, तो दबाव में स्टॉक बिल्कुल दिख रहा है। ऐसा निवेश किया जा सकता है, रिस्की स्टॉक बहुत ज़्यादा है, लिमिटेड निवेश करना चाहिए, ऐसे स्टॉक में ज़्यादा दाव नहीं लगाना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.